हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन के जितने भी सारे वीडियोस थे, सारे वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ज़रूर उनको अच्छी तरीके से स्टडी कर लेना। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना and free stock market classes को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आए बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यस, आज के दिन अगर हम लोग बात करें तो बाजार में एक बहुत ही अच्छा स्टॉक हम लोगों को ज़बरदस्त यहाँ पे गिरते हुए देखने को मिला है। जैसे ही यहाँ पे बाजार ओपन हुआ, हम लोग कह सकते हैं लगभग आठ परसेंट से भी ज़्यादा वो स्टॉक में हम लोग को ज़ोरदार गिरावट यहाँ पे देखने को मिली। एंड देखा गया तो गिरावट होगी मतलब कोई ना कोई रीज़न तो होगा। जैसे मैं हमेशा कहता हूँ कि कोई भी स्टॉक अगर भागता भी है उसी के साथ साथ गिरता भी है, सो डायरेक्टली रिएक्ट करना नहीं होता है, उसके पीछे की वजह हम लोगों ने आइडेंटिफाई करनी होती है। एंड वो वजह कितनी इंपॉर्टेंट है, कितना इम्पैक्ट उसके ऊपर आ सकता है, वो हम लोगों ने चेक यहाँ पे करना होता है। दोनों साइड की अगर हम लोग बात करें, अभी फिलहाल इस वीडियो में हम लोग सिर्फ एक ही बात करने वाले, क्योंकि स्टॉक यहाँ पे चल रहा था एंड अभी यहाँ पे लगभग आज सडनली आठ परसेंट यहाँ पे ये गिर गया। सो गिरावट के पीछे की वजह अभी हम लोग स्टडी करेंगे। उसके बाद अगर आपके पास अगर ये कंपनी रहेगी तो क्या आपने कंटिन्यू करना चाहिए या नहीं, इसके पीछे के क्या कारण है लॉजिकली, वो भी मैं आपके सामने यहाँ पे ज़रूर शेयर करूँगा। सो डायरेक्टली आर्टिकल के ऊपर हम लोग नहीं जाएंगे, मैं आप लोगों को एक ओवरव्यू दे देता हूँ तो आप लोगों को पूरा सिनेरियो क्या है आसान भाषा में समझाऊंगा, थोड़ा सा शॉर्टकट के साथ। उसके बाद अगर आप लोग आर्टिकल खुद भी पढ़ोगे तो दो सेकंड के अंदर आपको सारा खेल समझ में आ जाएगा। सो, सबसे पहले हम लोग शुरू करेंगे कि कंपनी कौन सी है। तो दोस्तों, केमिकल की दिग्गज company PI industry, yes, ये कंपनी आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा। आप बोल सकते हो कि अच्छा स्टॉक भी है, बहुत ही पुराना स्टॉक है, अच्छा परफॉर्मेंस भी देता है PI INDUSTRY. ये आज के दिन हम लोग को ज़बरदस्त यहाँ पे आठ परसेंट गिरते हुए देखने को मिला एंड उसके पीछे का रीज़न हम लोग को यहाँ पे स्टडी करना है। सो रीज़न क्या है दोस्तों, तो रीज़न दोस्तों है यहाँ पे तीस जुलाई की अगर मैं बात करूँ, यस आप सही सुन रहे हैं, तीस जुलाई को यहाँ पे कंपनी का एक डील हुआ था या फिर आप बोल सकते हो एग्रीमेंट हुआ था। एंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें उस एग्रीमेंट के मुताबिक किसके साथ एग्रीमेंट हुआ था यहाँ पे, I S S L. अभी I S S L का मैं अगर फुल फॉर्म यहाँ पे बता दूं तो आपको मैं बताना चाहूँगा इंड स्विफ्ट लैबोरेटरीज के साथ इनका यहाँ पे क्या हुआ था, एग्रीमेंट हुआ था। एंड वो एग्रीमेंट की अगर मैं बात करूँ तो वो बी टी ए एग्रीमेंट था। अभी बी टी ए मतलब बिजनेस ट्रांसफ़र एग्रीमेंट, यस। तो यहाँ पे ये जो एग्रीमेंट हुआ था थर्टीएथ जुलाई को हुआ था between the PI industry and I S S L की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, आप शॉर्ट फॉर्म में ऐसा भी इसको बोल सकते हो। सो इन दोनों का एग्रीमेंट यहाँ पे हुआ था। एंड यहाँ पे एग्रीमेंट में था क्या एक्चुअली, तो ये जो लेबोरेटरीज है, राइट, I S S L की अगर हम लोग बात करें, इनका जो ए पी आई का जो गोइंग कंसर्न वाला बिजनेस है, गोइंग कंसर्न मतलब अच्छा खासा बिजनेस चल रहा था। सो ये बिजनेस कौन यहाँ पे खरीदने वाला था, PI INDUSTRY यहाँ पे इस बिजनेस को यहाँ पे खरीदने वाली थी ये कंपनी अगर हम लोग बात करें। एंड दोस्तों मैं बताना चाहूँगा ये कौन सा ए पी आई का बिजनेस था एंड PI INDUSTRY को ये बिजनेस चाहिए था, उसके लिए PI INDUSTRY 1530 crore in Indian rupees के टर्म में बात करूँ, इतना इस डील के लिए पे करने वाली थी। और दोस्तों जैसे ये न्यूज़ सामने आई, कब? 30 जुलाई को, कि PI INDUSTRY ISL के साथ उनका एपीआई गोइंग कंसर्न वाला बिजनेस खरीदने के लिए बीटीए कर रही है इन इस कंपनी के साथ। सो ज़बरदस्त उछाल हम लोगों को PI INDUSTRY में देखने को मिला था, क्योंकि ये PI INDUSTRY के मुताबिक अगर हम लोग बात करें उस कंपनी के लिए बहुत ही ज़बरदस्त पॉजिटिव न्यूज़ थी, क्योंकि एपीआई बिजनेस अगर इस कंपनी को यहाँ पे मिलता तो इस कंपनी की अगर हम लोग बात करें, जो हम लोग बोलते हैं ना कि कैपेसिटी एक्सपांशन की अगर हम लोग बात करें तो वो यहाँ पे बढ़ने वाला था सब कुछ, मतलब बिजनेस और भी इस PI INDUSTRY बहुत ही कमाल की कंपनी है। पर इस एग्रीमेंट के बाद मतलब ये डील अगर कंप्लीट होती तो PI INDUSTRY और भी आसमान छूने वाला स्टॉक होने वाला था। एंड आपको मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पे जैसे ही न्यूज़ सामने आई थी, कब आई थी, जैसे मैंने कहा थर्टीएथ जुलाई को कि इन दोनों के बीच ये डील चल रही है, फटाफट यहाँ पे PI INDUSTRY की री रेटिंग स्टार्ट कर दी गई कि ये कितना जा सकता है। सो दोस्तों यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि PI INDUSTRY का परफॉर्मेंस का यहाँ पे कैलकुलेशन किया गया, जहाँ पे बताया गया कि कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट अगर ये डील हो जाती है तो, तो समवेयर अराउंड 10 से 12% तक ग्रो कर सकता है, जंप कर सकता है, इतना हायर लेवल तक जा सकता है अगर ये डील हो गई तो। ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मतलब कंपनी की मेन रोजी रोटी। उसके बाद आपको पता है बहुत सारे एडजस्टमेंट एक्सपेंसेस कट करने के बाद क्या मिलता है, नेट प्रॉफिट। तो नेट प्रॉफिट का भी जो अंदाज़ा था दोस्तों वो समवेयर अराउंड 6 टू 7% जंप कर सकता है, ये भी अंदाज़ा था। तो बेसिकली क्या बात करूँ, एकदम ईजी लैंग्वेज में अगर कहूँ तो PI INDUSTRY के लिए अगर ये बीटीए या फिर ये जो डील है अगर सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाती तो PI INDUSTRY बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस दिखाने वाली थी। एंड ऑलरेडी इसी के वजह से ये सिर्फ सुनते ही 30 तारीख को कि ये डील होने वाली है तो बहुत सारे ब्रोकरेजेस ने PI INDUSTRY के टारगेट भी बढ़ा दिए, जो कि PI INDUSTRY आज ही के दिन हम लोग को उस लेवल पे आते हुए देखने को मिली है। बट ये तो कहानी अधूरी थी, अधूरी मतलब यहाँ पे एग्रीमेंट की चर्चाएँ चल रही थी। बट आपको मैं बताना चाहूँगा PI INDUSTRY ने कुछ कंडीशंस रखे थे, प्री कंडीशंस हम लोग जो बोलते हैं ना, सो आईएसएल के, और उन्होंने प्री कंडीशंस रखे थे अगर हम लोग इस डील में आएँगे तो ये कुछ कंडीशंस है जो फुलफिल होने चाहिए, तभी जाके हम लोग ये डील क्या करेंगे, साइन करेंगे, सैंक्शन करेंगे, हम लोग बोल सकते हैं आगे एग्जीक्यूट करेंगे। एंड दोस्तों उसके लिए जो टाइम दिया था वो टाइम था 30 अक्टूबर 2021, जो कि अगर हम लोग बात करें अक्टूबर अभी जो खत्म हुआ वो हो। एंड दोस्तों 30 अक्टूबर की बात करें दोस्तों तो वो टाइम यहाँ पे खत्म हो चुका है, 30 31 आप लोग बोल सकते हैं व्हाटएवर। सो अक्टूबर एंड तक उनको टाइम दिया गया था एंड यहाँ पे उन्होंने कोई भी प्री कंडीशंस फुलफिल नहीं की आईएसएल की अगर हम लोग बात करें। एंड जैसे ही ये सारी खबर सामने आ गई तो दोस्तों बताना चाहूँगा कि PI INDUSTRY यहाँ पे उन्होंने बता दिया कि उन्होंने ये जो डील है वो कैंसिल यहाँ पे कर दी है। सो जैसे ही मैंने आप लोगों को बताया कि जिस न्यूज़ के चलते 30 जुलाई पे ये न्यूज़ सामने आई थी, इसके चलते इनकी वापस रेटिंग स्टार्ट हो गई, कितना ये कंपनी का कैपेसिटी बढ़ेगा, प्रॉफिट कितना बढ़ेगा, ये सब कुछ कैलकुलेट कैलकुलेशन के बाद ये स्टॉक ऊपर भाग गया। जिस न्यूज़ के चलते अभी वो न्यूज़ ही नहीं रही या फिर वो चीज़ है कैंसिल हो गई, तो उसके चलते बाज़ार ने जितना दिया था वो उतना बाज़ार ने निकाल भी दिया। आठ परसेंट के आसपास आज हम लोग को PI INDUSTRY गिरते हुए देखने को मिला है। ये थी मेजर कहानी जो कि मैंने आप लोगों को बहुत ही आसान भाषा में यहाँ पे समझा दिया। अगर आप चाहो तो वो आर्टिकल भी यहाँ पे पढ़ सकते हो। सो क्या हम लोगों ने इस गिरावट से डरना चाहिए, तो उसके ऊपर मैं ज़रूर आऊँगा, बट पहले एक बार फॉर्मेलिटीज़ कर लेते हैं। और उसके लिए अभी हम लोग आ चुके हैं नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर, जहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए PI INDUSTRY बहुत ही दिग्गज कंपनी है। अगर हम लोग बात करें लगभग सवा सात परसेंट की गिरावट, 200 पॉइंट की गिरावट देखने को यहाँ पे मिल रही है। शुरुआत ही यहाँ पे प्रीवियस क्लोज से नीचे हम लोग को देखने को मिली, जो कि एज एक्सपेक्टेड था यहाँ पे। एंड अगर देखा गया, ये देखिए पाँच दिन का चार्ट पैटर्न देखोगे तो आप लोगों को वो गिरावट महसूस होगी कि स्टॉक ऐसे चल रहा था एंड सीधा ऐसी गिरावट हम लोग को देखने को मिल रही है। एक साल की बात करें तो कंपनी 25 परसेंट के रिटर्न्स दे रही है। पाँच साल की बात करें तो 232 परसेंट के रिटर्न। कंपनी बहुत ही कंसिस्टेंट है। 42,000 करोड़ का मार्केट मार्केट कैप वाली लार्ज कैप कंपनी है। पीई भी 50 के आसपास है, बहुत ही अच्छी कंपनी है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी आप देख सकते हैं, देखिए बहुत ही अच्छा, मतलब जिनके पास पेशेंस है वो अच्छे खासे रिटर्न ज़रूर इस कंपनी में कमाता है। बट ये जो न्यूज़ है PI INDUSTRY का, मतलब आप समझ सकते हो ना कि एक्सपांशन वाली न्यूज़ थी, वो फिलहाल रुकते हुए देखने को मिल रही है। एपीआई बिजनेस अगर यहाँ पे ट्रांसफर होता है इनको, जो कि बहुत ही एक मतलब गजब की न्यूज़ होती हम लोग कह सकते थे, बट वो फिलहाल अभी हम लोग को रिवर्स होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। ये देखिए, ये जो सारी बातें मैंने बोली है आपको किसी भी वेबसाइट के ऊपर या आर्टिकल में यहाँ पे मिल जाएंगे। जो कंपनी का नाम यहाँ पे बोल रहा था, ये देखिए इंड स्विफ्ट लैबोरेटरीज, इनके साथ उनका यहाँ पे एग्रीमेंट की बातचीत यहाँ पे चल रही थी। एंड आप ये आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे उन्होंने बताया है कि not able to complete the several of a pre agreed condition जो उन्होंने बताए थे, तो इसीलिए उन्होंने इनके साथ जो ये एग्रीमेंट था वो उन्होंने यहाँ पे डील थी, या फिर आप बोल सकते हो वो उन्होंने कैंसिल यहाँ पे कर दिए। देखिए ये मेरे खुद के वर्ड्स नहीं है, PI INDUSTRY ने खुद ये स्टेटमेंट में बातें बोली है, in a view of a non fulfilment and also disagreement on a some of the pre agreed conditions, so the company has decided not to further pursue the transaction. So देखा गया तो एक पॉजिटिव साइन कौन सा है, ऑब्वियसली कि PI INDUSTRY अपने जो सिद्धांत है उसके हिसाब से ही वो चीज़ों को आगे बढ़ाना चाहते हैं। देखा गया तो इनके लिए ये मतलब बोलते हैं ना गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी कि इतना बड़ा बिजनेस उनको मिलने वाला था, राइट। बट स्टिल उन्होंने जैसे कहा कि नहीं फुलफिल किए उन्होंने वो एग्रीमेंट की, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें प्री कंडीशंस की बात करें, सो उन्होंने वो डील कैंसिल कर दी। उनको पता था इसका जो इम्पैक्ट रहेगा वो बहुत ही बुरा रहने वाला है, बट स्टिल आप सभी लोगों को पता है कि अगर आप एक अच्छा मैनेजमेंट रहोगे तो इस तरीके की चीज़ें यहाँ पे आप लोगों को करनी पड़ती है।
सो दोस्तों, उसके बाद ऑब्वियसली PI INDUSTRY ने अपने शेयर होल्डर को ये भी कहा है कि ऑब्वियसली इससे निराश नहीं होना है, क्योंकि एक डिसअपॉइंटमेंट देखने को यहाँ पे ज़रूर मिली है। बट उन्होंने बताया कि वो अपना जो काम है वो ज़रूर यहाँ पे कंटिन्यू रहने वाले हैं। एंड अदर एम एन ए अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे रहेंगी, उसको भी इवेलुएट करने की कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं। एंड जो फार्मा से रिलेटेड वो जो उनका यहाँ पे टारगेट चल रहा था, जो कि इस बीटीए के चलते फुलफिल हो सकता था, वो नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, दूसरे ओर से वो इस टारगेट को यहाँ पे अचीव करने की कोशिश उनकी यहाँ पे जारी रहने वाली है। सो ये भी पॉइंट PI INDUSTRY ने यहाँ पे बताया है। सो दोस्तों, बाकी के आर्टिकल आप लोग पढ़ सकते हो जो मैंने अभी आप लोगों को शॉर्ट फॉर्म में बताया। ये देखिए 1530 करोड़ की यहाँ पे डील थी कंसिडरेशन की। अगर हम लोग बात करें पीसी की परचेज कंसिडरेशन, बीटीए होने वाला था, बिजनेस ट्रांसफर एग्रीमेंट आईएसएलएल के साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, तो ईजी हो जाएगा आपको पढ़ने के लिए। अगर आप कोई भी वेबसाइट अगर आप लोग यहाँ पे चेक करते हो, ये देखिए बिजनेस स्टैंडर्ड चाहे तो यहाँ पे भी पढ़ सकते हो, यही डेटा आप लोगों को ईजिली यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। अगर आप चाहो तो मनी कंट्रोल के और भी यहाँ पे जा सकते हो। वही चीज़ें हैं कि यहाँ पे उन्होंने ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई हुई कि क्यों आठ परसेंट यहाँ पे गिरा है, तो अभी आपको कोई भी दिक्कतें नहीं होगी। सो इतना समझ में आ गया कि गिरावट यहाँ पे क्यों है। अभी मैं आ चुका हूँ यहाँ पे पीएनएल की ओर। ये पीएनएल इसीलिए दिखा रहा हूँ, पिछले चार साल का कंपनी का परफॉर्मेंस कैसे रहा है। 367 करोड़, 408 करोड़, 442 करोड़, 700 करोड़ एंड लगभग अभी 771 करोड़ तक यहाँ पे PI INDUSTRY का पिछले चार से पाँच साल का बारह-बारह मंथ का प्रॉफिट है, जो कि ग्रोइंग मोड में है। प्रमोटर होल्डिंग देखी जाए तो 46% इनके पास है, रिमेनिंग 54 में से फॉरेन इन्वेस्टर लगभग 19 से 20%, डीआईएस की बात करें लगभग 21 से 22%, पब्लिक की बात करें तो लगभग 11 से 12%। सो देखा गया तो Shareholding Pattern भी डिसेंट है। सो आखिर में जो मुद्दा यहाँ पे आता है कि PI INDUSTRY में जो हम लोग को ये गिरावट देखने को यहाँ पे मिली है, राइट, तो क्या इससे हम लोगों ने डरना चाहिए? तो बिल्कुल भी नहीं। यस दोस्तों, बिल्कुल भी आप लोगों ने डरना यहाँ पे नहीं चाहिए। अगर आप बिजनेस करते हो तो एग्रीमेंट होता है, कभी नहीं होता है, ये सारी चीज़ें चलती रहती है। जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि ये एग्रीमेंट होगा इसीलिए ये स्टॉक इतना भागते हुए देखने को मिला, अभी नहीं होगा इसीलिए वो गिरावट देखने को मिली है। इतने से कारण की वजह से कोई भी कंपनी जीरो नहीं हो जाती, ख़त्म नहीं हो जाती। इसके पहले भी हम लोगों ने ऐसी बहुत सारी चीज़ें देखी है। मतलब कोई भी एक्टिविटी आप लोग बोल सकते हो शेयर्स के हिसाब से, आप लोगों ने सुना होगा कि ये कंपनी स्प्लिट देगी, ये कंपनी बोनस देगी, बाद में वो नहीं बोलती है, क्या वो स्टॉक खत्म होता है? नहीं, बट जितना उस न्यूज़ के चलते वो स्टॉक भागता है उतना ही वो वापस रिकवर भी हो जा, मतलब रिकवर मतलब वापस वो उतना ही वापस बाजार ले भी लेता है और उतना ही गिरता है। मतलब सेम चीज़ें अभी क्वार्टर टू के रिजल्ट के वक्त क्या हो रही है, क्वार्टर टू के रिजल्ट अच्छे आएंगे इसी एक्सपेक्टेशन के मुताबिक कुछ स्टॉक, कुछ स्टॉक कुछ हद से ही ज़्यादा भागे हैं एंड अगर एक्सपेक्टेशन के मुताबिक नंबर नहीं आए तो क्या हुआ, उतना ही जोरदार वो नीचे भी गिरे हैं। सो उससे डरने की बात नहीं है, ये चीज़ें तो मार्केट में बिल्कुल आम बात है, ये चलती रहती है। सो PI INDUSTRY में जैसे मैं बार बार कहता हूँ कि गिरावट के पीछे की वजह क्या है वो आइडेंटिफाई करना है, वो आइडेंटिफाई की।
इसमें कोई डाउट नहीं कि अगर ये डील कंप्लीट होती तो बहुत ही अच्छा एक स्कोप PI INDUSTRY के लिए यहाँ पे था, जो कि टेम्पररी यहाँ पे होल्ड हॉल्ट हो सकता है, ऑलरेडी हो चुका है, बट नो डाउट कि कंपनी बहुत ही ज़बरदस्त है। एंड खास बात यही मुझे अच्छी लगी, जो कि हम लोगों ने इसको भी ज़रूर नोट करना चाहिए कि कंपनी के मैनेजमेंट ने जो उनके टर्म्स एंड कंडीशंस थे उनके ऊपर वो अमल रहे। उन्होंने कहा था कि प्री एग्रीमेंट ये ये चीज़ें होनी चाहिए, अगर नहीं हुई तो हम लोग कैंसिल करेंगे डील, एंड नहीं हुआ इसीलिए उन्होंने कैंसिल भी किया है। जैसे मैंने अभी दो बार रिपीट किया, तीसरी बार भी बता रहा हूँ, उनको पता था इसका इम्पैक्ट क्या होगा, नेगेटिव ही होगा, फिर भी उन्होंने ये कदम यहाँ पे उठाया, जो कि एक पॉजिटिव साइन भी ज़रूर है। सो ऐसे गिरावट से कोई भी स्टॉक खत्म नहीं होता है। अगर आपके पास है PI INDUSTRY, मैं इतना बोल सकता हूँ कि आपने पैनिक में एग्जिट होने की ज़रूरत नहीं है। बाकी आपके टारगेट अचीव हो गए हैं, मुझे ऐसा लगता है कि और ये नहीं भागेगा, इसका बिजनेस अच्छा नहीं लगता है, तो आप एग्जिट हो सकते हो। बट सिर्फ गिर गया तो ये कोई रीज़न नहीं, गिर गया तो क्या, कितने सारे स्टॉक्स गिरते हैं ऐसा गिरावट में तो मतलब आप ट्वेंटी ट्वेंटी में तो सब कुछ पोर्टफोलियो खाली करके बैठ जाते हैं, राइट। सो कंपनी का बिजनेस बहुत ही सॉलिड है, अच्छी कंपनी है, देखा गया तो मैनेजमेंट विजनरी मैनेजमेंट है, आगे बढ़ने की कोशिश करते रहते हैं। अनफॉर्चुनेटली ये डील कंप्लीट नहीं हो पाई, जो कि नो डाउट इस कंपनी एंड उनके शेयर होल्डर के लिए बैड न्यूज़ है। मार्केट ने भी इसका रिएक्शन दिखा दिया है, सात से आठ परसेंट ज़बरदस्त गिरा है यहाँ पे, बट स्टिल डर के मारे एग्जिट करने की कोई भी ज़रूरत यहाँ पे मुझे तो यहाँ पे नहीं लगती है। बट जैसे मैंने कहा, ये तो मेरी बातें हो गई, आप चाहो तो अपना खुद का डिसीजन यहाँ पे ले सकते हो। सो आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। आप चाहो तो इस वीडियो को भी लाइक एंड शेयर कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।